भारत के प्रथम प्रधान मंत्री पंडित जवहालाल नहरू की जुएंती पर बाल दिवस 14 नवंबर को शुप संकर्प समुह दुआरा विभिने कारिक्रमों कायजिन किया गया कारिक्रम निर्देशक डॉक्टर सुनीत श्रिवास्तों ने बताया कि इस उसर पर बाल सहित्यकारों के साथ वरिष्ट सहित्यकारों ने भी काविपाट किया कैलक्रम अध्यक्षी डॉक्टर लिली डाबर तथा इंडोनेशिया से पधारी प्रसिद्य सहित का डॉक्टर मिनाक्षी मीनू थी इस उसर पर बच्चों के लिए दौर कुर्सी रेस प्रतियों गिताय जित की गई बच्चों में आदित प्रजापती, पूनम प्रजापती, आदित मंजवानी, रोषनी फेहर, सावन परी, शर्मा, आर्यन शिर्वास्तो प्रेड़ना प्रजापती ने कावेपाट किया शुप संकल्प द्वारा मासिक कावेपाट का पुरुसकार भी पिदान किया गया निशी मजवानी, सुर्भी शुकला, अनु अस्थाना, महिमा शुकला, करुणा प्रजापती, नयान राठी के कावेपाट को सभी के द्वारा सभी का मन जीत लिया एस अउसर पर 40 बच्चों के सुंदर अध्भुद चित्रकारी का प्रदर्शन भी किया गया बच्चों ने बहुत सुंदर मॉडल बना कर अपने हुनर का परिचे दिया हुनर फॉक्स के बच्चों ने अपनी जल कला का प्रदर्शन रंगों से किया अमिधा शुकला की चित्रकारी को सभी ने सरहा मिनाक्षी मीनू ने कहा शुप संकल्प की निर्देशक डॉक्टर सुनीत अश्रिवास्तों ने हमारा मनमोह लिया है उनके रशनात्मक और सकरात्मक गती विधियों से हम रूबरू हुए है और हमें इन दौर के साहित्तेकारों से मिलने का स्वभाग्य प्राप्त हुआ है लिली डाबर जी ने कहा शुप संकल्प सम्हों के एवल बड़े साहित्तेकारों का ही नहीं वलकि बच्चों के लिए बढ़िया कारिका रही है इस अउसर पर सभी प्रतिभाग्यों को पुरुसकार तथा प्रमान पत्र सम्मान पत्र प्रदान किये गए कारिकर वसंचालन, करुणा प्रजापती तथा महिमा शुकलानिकिया एवं आभार शुप संकल्प सम्हों के निर्देशक डॉक्टर सुनीत अश्रिवास्ता उने माना अज 16 नमबर बाल दिवस के उसर पर अहिलिया लाइबरेडी में जो आईजित किया यह जो पुरा कारिक्रम है आज का वो सिरु बच्चों के ही लिए है और साथ ही क्योंकि बच्चे जो है बिना अभिवावत के आगे नियुक्त पाते तो बच्चों के साथ अभिवावों को भी हमने दोर प्रतोगीता का विपाट नखा है अधरी स्कॉस्ट क्लब में टेवर्डिनिस कपना चलता है तो मोनिग में सुभे वहां गतिव दिया हुई और लिली जी का था के कोना उनोंने हमको दिया है बच्चों के लिए तो शाम के समय कुछ बच्चे हमने जाम दित किया है आज क्या क्या आए यहां पर इंजया लाएं देगा पर बच्चों के यह चे रह से दोर्ड है और मेमोरी रह से और का विपाट अथी दी के रुप में आज कोर कारेकर्म हमारे जो अथी थी हैं तो शार्ष्किय अल्या केंद्रिय है उस्तरकालाइकी में डावल जी श्रोच में उस साथ है पर वो एक गर है कोरोना को लेकर कि मावाब और आसपार के सभी लोग करें तो थोड़ा जीज़क रहें बच्चे बच्चे चनला करना तो चाहरे बोलना ही चाहरे भाग दिलेना चाहरे पर को लगता है कि रिमारी की चाहरे कुछ बच्चों ने चीत्रकारी साथ बथ की अपने प्रोजेक्ट भी लगता है उसको लेकर है किस बच्चों की我就 सुंदार चित्रकारी है बाड़ों ने भी बहुत अच्य प्रोजेक्ट बना है् और ऑसमीद शुकला जी ने भी अपना बहुत अच्छी चित्रकारी की और वह वरिष्ट चित्रकारों में से आपका स्वागत हैं तो आपका स्वागत हैं तो आपका स्वागत हैं किस उताइश। सभी विदा कर दिखते हैं लेकिन विदा हमारा प्रीशेट्र है इसलिए हस जादा लिखते हैं वैसे सभी विदाओं पर लिखते हैं कब से आपको लेखन का शोग कब से शर्ब आवत Palis हमारे घर में ही हमारे पिता जी हमारे चाचा जी ये सब घर में पहले से ही अच्छे साहितिकार हैं और घर में ही लेखन का माहौल हमको बच्पन से मिला और फिरागे चल कर जब कॉलेज में पहुंचे तो ये प्रबल होने लगी एक्षा और लेखन आरंध हो गया आप इंडोनेशिया में है वक्तमान में भारत और इंडोनेशिया के साहित्य कारों में किस तरह का इंतराव देख यह alma कि वहां के कवी हैं वह भी समाझ पर प्रक्रतिंपे पर्यावरंड पर देश-पर देश्पे ही लिखते है ज्छादा से ज्यादा कि जिससे हम इस तरह से अपनी प्रक्रती को पर्यावरन को देश को शहीदों पे ये सब लिखते हैं तो समानता ही है दोनों हम हिंदी में लिखते हैं अपनी कविता हैं हम लोगों की एक चुकी अभी PLG SI साहित करके एक मंच है तो हम कवियों का एक सामुहिक संग्रह अभी छपा है पबलिश हुआ है और दूसर हमारा जो संग्रह है वो इस महने में आएगा वो भी सामुहिक है लेकिन दिसंबर में 2020 में हमारा एकल कविता हमारी पुस्तक छपेगी जो बहुत जल्दी आप सब के सामने आएगी किस तरह से आज आएजन में नेरु जैडिती का उसर पर बढ़ा रहें क्या किस तरह से आप उतनी शुपकामना है बच्चों के लिए यही शुपकामना है कि बच्चे भविश हैं हमारा तो हम सब उनका साथ दें उनके हर क्यों क्या कैसे प्रश्णों का जवाब दें जिससे उनके मन की उतकंथा समाप्त हो क्योंकि क्यों क्या कैसे में अविश्कार छुपे होते हैं और जब बच्चों की उतसुता कम हो जाती है तभी आगे बढ़के और नई-णई खोजे करते हैं डॉक्टर इंजीनियर बनते हैं तो जो आज आप सब लोग मिलके नहरुजैन्टी पर कर रहे हैं उनका साथ दे रहे हैं उनकी इक्षा शक्ति को और प्रबल कर रहे हैं इसी तरह सहयोग करें और जिस तरह से आज बच्चों को हमने देखा है यहां पे कि हर श समय में डिजिटलाइशन कर यूग है किस तरह से आप बच्चों को युवाव को प्रेवित करना चाहेंगी कि हिंदी साहित्य करती उनका रुजान है बिलकुल साहित्य तो हमारा बहुत पुराना है देखिए लेकिन हम सभी कभी हूं या कि हम किसी भी तरह के लेखन के शेत जुका जैसे कहानी हैं चोटी-चोटी कविताएं हैं चोटे-चोटे प्रोग्राम हैं जिनके तुरू उनका रुजान बढ़े जिनकी कारण और वह दीरे-दीरे अपने आप देखिए इस फील्में इस छेत्र में जरूर आएंगे और यही माध्या में बच्चों तक पहु प्रमूल के हैं यहां पैदा हुए यहां पले बड़े यहां के संस्कारों में हमारी पूरा बना है भविश्च तो बिलकुल हमारे पती के अवकाश प्राप्ति के बाद हम अपने देश में अपने लोगों के साथ अपने परिवार में वापिस ही लौटे ही